की चतुर्थी का किया हुआ जप लाख गुना फलदायी होता है। जैसे सूर्य ग्रहण, चंद्र ग्रहण, सोमवती अमावस्या, शनिवार रविवार की सप्तमी और मंगलवार की चतुर्थी बहुत पुण्यदायी होती है। बुधवार की अष्टमी लाख गुना फल देती है। तो मैं क्या, चलो भाई Jalandhar में satsang होगा, मैदान में तब होगा, लेकिन अब जाते जाते ऊपर से उड़ जाए से थोड़ा उतर के फिर मिल के चले जाएंगे। नारायण हरि हरि ओम हरि हरि ओम हरि। आप मिलकर बोलना, ये शाम त्वंतगतम पापम ये शाम
गतं पापं
जनानां पुण्य कर्मणां
जनानां पुण्यकर्म।
जनानां पुण्यकर्मणां।
ते द्वंद्व मोह विनिर्मुक्ता ते द्वंद्व विनिर्मुक्ता भजन्ते माम दृढ़व्रता भजन्ते माम दृढ़व्रता। जिसके पापों का अंत हो जाता है, पुण्य कर्म जिसके फल देने को जोर मारते हैं, वही लोग दृढ़ता से मुझ Parmeshwar ke rastey चल पाते हैं। स्वल्प पुण्यवताम राजन विश्वासो नहीं वजायते। जिसके पुण्य स्वल्प है उस अभागे को विश्वास ही नहीं होता कि भगवान सत स्वरूप है, भगवान अकाल है, भगवान चेतन स्वरूप है, भगवान आनंद स्वरूप है और वो हमसे मिले मिलाए हैं। सो साहिब सद सदा हजूरे, अंधा जानत ताको दूरे। जिनके ज्ञान की आंखें बंद है वो भगवान को सातवें अरस पे मानते। जरा तो रहम करो, बेचारे को ठंड लग जाएगी। हरि व्यापक सर्वत्र समाना, प्रेम ते प्रगट हो वही मैं जाना। वो सर्वत्र समान है, लेकिन उसकी प्रीति, उसकी भक्ति, उसका satsang, उसका सुमरण उसे प्रकट कर देता है। मनुष्य जीवन में अगर दो बातें आ जाए तो मैं मानूंगा कि आज की मेरी दौड़ धूप Jalandhar वासियों के लिए सार्थक हो गई, क्योंकि मंगलवार की चतुर्थी है। आज जप भी कराऊंगा आपको। एक बार जप करो, लाख बार का जप का फल हो। आप दो बातें पकड़ लीजिए। एक तो आपकी जिह्वा पर ये वाणी जो है ना, तेज का परावर्तन है। तेजो अवतार होने दीजिए, सूर्य अवतार होने दीजिए। और दूसरा, आपके मन में चंद्र अवतार होने दीजिए। कबीरा मन निर्मल भयो जैसे गंगा नीर, पीछे पीछे हरि फिरे कहत कबीर कबीर। निर्मल मन जन सो मोहे पावा, छल छिद्र कपट मोहे स्वप्न न भावा। एक तो मन को निर्मल रखेंगे, सुबह उठते ही नींद में से ये पक्का करें कि आज हम मन निर्मल रखेंगे। दूसरा, हमारी वाणी में भगवान की सत्यता प्रकट होगी, भगवान की चेतनता प्रकट होगी, भगवान की आनंदता प्रकट होगी। जो सत्य है वो चेतन है, जो चेतन है वो आनंद स्वरूप है। गृहस्थी जीवन की ये दो उपलब्धियां भगवान से भी मिलाएगी, संसार में भी सफल कर देगी। तन सुकाय पिंजर कियो धरे रैन दिन ध्यान। और शरीर सुखा के पिंजर कर दे, अथवा तो उस रावण की नाई सोने की लंका बना ले, फिर भी इस अमृत के बिना जीवन रूखा रहेगा। काकभूषण से पूछा गया कि संसार में सबसे बड़ा दुख क्या है? बोले, दरिद्रता सम दुख जग नाही। जगत में दरिद्रता के समान कोई दुख नहीं। sant मिलन सम सुख जग नाही। sant के मिलन के समान सुख नहीं और गरीबी के दरिद्रता के समान कोई दुख नहीं। तो बोले, रावण के पास तो सोने की लंका थी, फिर भी रावण दुखी था, और दुखी आदमी ही नाच चाहता है, दुखी आदमी पर स्त्री के पास पीछे भटकता है। हाँ, तो दुख तीन प्रकार का होता है। एक वस्तुजन्य दुख, रुपए पैसे के अभाव का दुख। दूसरा भावनात्मक दुख, सब कुछ होते हुए भी ये मिले तो मजा आए, ये मिले तो मजा आए, ये पाऊं तो मजा आए। मंदोदरी है लेकिन नर्तकी कुछ सुख दे। और तो क्या, सुरपंखा ने जहर घोल दिया आंखों में कि सीता जी जैसी सुंदर नारी अगर लंका में नहीं तो तेरी लंका को धिक्कार है। कामी के अंदर में वासना का आग लगा दी।
तो एक तो दरिद्रता का दुख होता है वस्तुओं का, दूसरा भाव की दरिद्रता होती है, और तीसरी विवेक की दरिद्रता होती है। जैसे विभीषण था तो विभीषण सोने की लंका में रहता था, दरिद्रता नहीं थी। रावण की नहीं, सेक्सी या आकर्षक विचार भी नहीं थे, लेकिन विवेकजन्य दरिद्रता थी कि मैं तो राक्षस हूं, रावण का भाई हूं, मुझे कैसे भगवान अपनाएंगे। जब हनुमान का satsang मिला तो विभीषण की विवेकजन्य दरिद्रता मिट गई। शबरी भीलन के जीवन में तीनों प्रकार की दरिद्रता नहीं दिखती। शास्त्र कहता है गंगा पापम शशि तापम दैन्यम कल्पतरुस्तथा। गंगा के स्नान से धर्म लाभ होता है, पाप मिटता है। शशि तापम, चंद्रमा की चांदनी में मन की तपन मिटती है। लेकिन sant मिलते हैं तो तीनों प्रकार की दरिद्रता मिट जाती है। वस्तुजन्य दरिद्रता, भावजन्य दरिद्रता और विवेकजन्य दरिद्रता, ये तीनों दरिद्रता मिट जाती। गंगा पापम शशि तापम दैन्यम कल्पतरुस्तथा पापम तापम दैन्यम च घ्नन्ति संतो महाशया। जिनका महान आशय है, महान में महान सतचित आनंद स्वरूप परमात्मा जिनका आशय है, उनके दर्शन satsang से तीनों प्रकार की दरिद्रता मिट जाती है। आपने मथुरा नाम सुना होगा। मथुरा से बिंद्रावन फियाट गाड़ी जा रही थी 80-90 की रफ्तार से, और सामने टैंकर आया 100-125 की रफ्तार वाला। अब आप कल्पना करो 80-90 की रफ्तार और 125 की रफ्तार, एक्सीडेंट हुआ, ड्राइवर वहीं मर गया। ड्राइवर का मालिक भी पास में बैठा था, वो भी भगवान की शरण पहुंच गया। दो बच्चे थे प्यारे, वो भी उसी समय मर गए। पीछे पत्नी थी, थोड़ा सामान था। एक गरीब झुपड़पट्टी वाली माई मर गई थी, उसका अनाथ बालक गोद में लिए हुए पत्नी बैठी थी। एक्सीडेंट की जर्क ने ऐसे तो मन के और रीढ़ की हड्डी को जर्क पहुंचाए कि 3 फ्रैक्चर हो गए। पत्नी को 3 फ्रैक्चर हुए, लेकिन जो अनाथ बालक है वो गोद में ज्यों का त्यों। अब उस पत्नी के ऊपर से क्या गुजरी होगी, गाड़ी देखो तो बिस्किट जैसी। पति की लाश है, बच्चों की लाश है, ड्राइवर की लाश है, लेकिन वो बाई उड़िया बाबा का satsang सुनती थी। अर्थजन्य दरिद्रता नहीं थी, भावजन्य दरिद्रता नहीं थी और विवेकजन्य दरिद्रता नहीं थी।
मथुरा वृंदावन के बीच ये दुर्घटना घटी और बड़ी अस्पताल आगरे की सरकारी, उसमें उसको एडमिट कर दिया गया। साल भर वो माई पलंग पे सीधी लेटी रहे, न बैठ सके न चल सके। डबल सिंगल भी नर्सों की जिम्मेदारी थी। लेकिन माई के satsang के कारण जो कोई मिलने जाता वो दंग रह जाता। जब साल भर में कुछ दिन रहे तो किसी आदमी ने पूछा कि तुम satsang करती थी उड़िया बाबा, जो आनंदमयी मां प्रधानमंत्री की, नेहरू की गुरु जहां मत्था टेकती थी, ऐसे ब्रह्म।